Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को जो स्टूडेंट्स अभी class 12th में आए हैं क्लास 11 से, और जो सेशन 2022 से 23 तक जिनका सेशन होने वाला है, वो किस तरीके से अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करें, किस तरीके से आप नोट्स को अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप भी टॉपर बनना चाहते हैं तो आपके लिए क्या बेहतर टिप्स हो सकती है, वो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस वीडियो में हम किस बारे में बात करने वाले हैं। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो किसी भी तरीके की, आप मुझसे आके पूछ सकते हैं। मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है और यहाँ पे आप अपना मैसेज भेज सकते हैं। आपको बता दूं कि class 12th के आपके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं आर्ट्स के या ह्यूमैनिटीज़ के, उसके जितने भी नोट्स हैं वो आपको हमारी वेबसाइट पे प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। W W W dot Eklavya study point dot com ये हमारी वेबसाइट है और इसको आप पहले भी जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो इसको याद रख लेना, ये वेबसाइट आपको बहुत काम आने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम अपने चैनल पे क्या-क्या पढ़ाते हैं। तो हम अपने चैनल पे history, political science, geography, home science, Hindi में हम इलेक्टिव और कोर दोनों पढ़ाते हैं, इंग्लिश पढ़ाते हैं, फिजिकल एजुकेशन पढ़ाते हैं, सोशियोलॉजी पढ़ाते हैं, टूरिज्म हम बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। और अगर आपके पास कोई अन्य सब्जेक्ट है इसके अलावा, देखिए इकोनॉमिक्स की भी वीडियो हमने पहले बना रखी है, हिंदी मीडियम की है वो, अगर आपको सही लगे तो आप उसको देख सकते हैं। और अगर इनके अलावा आपका कोई और सब्जेक्ट है तो आप कमेंट करके एक बारी ज़रूर बताएं, अगर हमें टाइम मिलेगा तो हम ज़रूर उस सब्जेक्ट को भी करवाने की कोशिश करेंगे। तो ये तो बात हो गई कि इनमें से आपके पास जो सब्जेक्ट्स ज़रूर होंगे जो मैंने आपको नाम बताए हैं, ठीक है। अगर इसमें एक आधा मिस होता है कोई तो आप वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अब मैं आपको बताऊं कि सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपना syllabus चेक करना है, चेक your syllabus, ठीक है। क्योंकि हमने आपके syllabus की वीडियो भी ऑलरेडी बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो उसके लिंक आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। आपको बता दूं कि इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन होगा वहां पे आपको बहुत से लिंक्स मिलने वाले हैं जो कि आगे मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला लिंक तो आपको syllabus का मिलेगा, syllabus की PLAYLIST होगी और उसके अंदर आपके सभी सब्जेक्ट्स का syllabus दिया गया होगा। पहले तो आप उसको अच्छे से चेक कर लेना। ये हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अब जो आपका टर्म वाइज वाला सिस्टम था वो खत्म हो चुका है। अब आपका एनुअल एग्जाम होगा, इससे आप अच्छे से परिचित होंगे, आप जानते होंगे कि अब आपका एनुअल एग्जाम होने वाला है, यानी कि जो साल में एक बार ही एग्जाम हुआ करता है आपका मार्च के आसपास, वो ही होने वाला है। अब इसका सैंपल पेपर अभी तक आया नहीं है, ठीक है। इसका सैंपल पेपर जो है आपका अभी तक आया नहीं है। ये वीडियो मैं 28 जून को बना रहा हूँ और हो सकता है कि जैसे ही जल्द आपका सैंपल पेपर आ जाए तो मैं आपको वो बता दूंगा पूरा एनालाइज करके कि किस तरीके से आपका पेपर आने वाला है। तो ये तो आपको समझ आ गया होगा कि एनुअल एग्जाम है, इसका मतलब पढ़ना ज़्यादा पड़ेगा, और जो बहुत से डिलीटेड चैप्टर्स थे वो वापस आ गए हैं, तो इसका मतलब है बर्डन तो है आपके पास, ठीक है। आप ये मत समझना कि आपके पास पूरा साल है, पूरा साल नहीं होता किसी के भी पास, क्योंकि आपका पूरा साल का मतलब था कि अगर आप मार्च से स्टार्ट करते, तो अगर आप अभी अभी आए हैं तो आप ये समझ के चलिए कि मार्च के आसपास आपके एग्जाम हो जाते हैं, मार्च अप्रैल, ठीक है। सो अभी आपके पास पूरा एक साल तो है नहीं, लेकिन syllabus बहुत सारा है। सो आपको इसको किस तरीके से कवर करना है वो मैं आपको बता देता हूं पहले। और अगर आपको चाहिए कि मैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स के बारे में अलग-अलग स्ट्रेटजी बताऊं तो मैं वो वीडियो भी बहुत जल्द ला दूंगा। जैसे कि ये तो मैं आपको एक कंप्लीट एक मतलब आपको मैं एक स्ट्रेटेजी बता रहा हूं पूरे साल के लिए कि आपको क्या करना चाहिए। अगर आप चाहते हो हिस्ट्री की अलग, पॉल साइंस की अलग, हिंदी इंग्लिश को कैसे पढ़ें, कैसे मैनेज करें, इसकी अलग स्ट्रेटेजी, तो मैं वो भी वीडियो बना दूंगा। आप प्लीज मुझे कमेंट में बता देना। तो एनुअल एग्जाम आपको होने वाला है। आपको सबसे पहला काम क्या करना है, कोई बुक नहीं उठानी, कोई गाइड कुंजी कुछ नहीं लेनी। सबसे पहला काम आपको करना है वीडियो की PLAYLIST खोलनी है। अब ये वीडियो की PLAYLIST का लिंक आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपको मैंने बताया था इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको सभी सब्जेक्ट्स की जो PLAYLIST है, ठीक है, सभी सब्जेक्ट्स की जो PLAYLIST है वो प्रोवाइड करवा दी जाएंगी। आपको क्या करना है कि डेली एक एक वीडियो देखना स्टार्ट करो, या दो दो दिन में एक एक वीडियो देखना स्टार्ट करो। आपको एकदम से सारी वीडियो नहीं देख लेनी है एक दिन में, ना आप देख पाओगे। आपको डेली एक एक वीडियो देखनी स्टार्ट करनी है। वीडियो अगर आप देख लेते हो, मान लो आपका पहला चैप्टर है पोल साइंस का, ठीक है, कोल्ड वॉर वाला, शीत युद्ध वाला, तो आपने वो पहला चैप्टर देखा, उसको अच्छे से समझा, एक बार ही उसको और देखो वीडियो में, दो बार देखने से आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग बन जाएगी उसकी। तीसरी बारी अब आपको क्या करना है, जो जो वीडियो के अंदर जो बातें बताई गई थी वो अब आप अपनी एनसीईआरटी के अंदर हाईलाइट कर लेना, ठीक है, जितना उसमें बताया गया था। और हाईलाइट कर लेने के बाद अब आप उनके नोट्स बना सकते हो, ठीक है, वीडियोस से देख के नोट्स बना लो या आपने जो हाईलाइट किया है उन्हीं को नोट्स में लिख लो, ठीक है। बेटर ये रहेगा कि अगर आप वीडियो में जो बताया जाता है उसी के नोट्स बना लो, हम थोड़ा सा उसको ईजी करके बताते हैं आपको, तो आप वो नोट्स को बना लोगे तो आपको क्या करेगा, मतलब वो बहुत बेनिफिट देगा, ठीक है। वो आपके अपने नोट्स होंगे लिखे हुए, किसी और के नहीं होंगे, और आपको वो एंड तक याद रहेंगे, ठीक है। ये तो बात हो गई कि आपको PLAYLIST का जो लिंक है वो मिल जाएगा। आगे एनसीईआरटी रीडिंग मैंने आपको बता दी है कब करनी है, जब आप वीडियो को कम से कम दो बार देख लो, किसी भी चैप्टर की वीडियो को कम से कम दो बार देखने के बाद ही एनसीईआरटी को रीड करने जाना। सीधा एनसीईआरटी रीड करने जाएंगे अगर आप तो आपको बहुत हार्ड लगेगी ये बुक, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर जो लैंग्वेज होती है अगर कोई ऐसे ही मतलब बच्चा डायरेक्ट पढ़ता है तो उसको मुश्किल लगती है वो। अब आपको एनसीईआरटी को रीड करने के बाद मैंने बता ही दिया है कि नोट्स बनाने हैं, ठीक है। ये आपका पूरा चलेगा पूरे साल तक यही कार्यक्रम। इसमें मैं आपको कुछ ज्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं बताऊंगा, ज्यादा बर्डन आपके ऊपर नहीं दूं, मतलब आपके ऊपर नहीं दूंगा। आपको सिर्फ ये दो से तीन स्टेप फॉलो करने हैं, आप अच्छे से टॉपर बन सकते हो, आपको कोई नहीं रोकेगा अगर आप पूरे साल इस तरीके से चलते हो कि आपने कम से कम दो बार वीडियो देखी है, एनसीईआरटी में रीड कर लिया है आपने उस चीज को हाईलाइट करके और उसको नोट्स में उतार दिया है, तो बस आपका काम यही है। और उसके बाद जितने भी अगर मान लो आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह है वो सब हम ऑलरेडी बनाते आ रहे हैं, ठीक है। इतने सालों से हमारे यहाँ से इतने सारे टॉपर्स निकलते हैं, और हम आपके एग्जाम टाइम पे लास्ट में बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाते हैं जो कि एज इट इज आपको अपने एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहली बात है कि अभी आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के पीछे मत भागना, अभी चैप्टर्स को समझो। ये 12th क्लास है, ये 11th से पूरी अलग है। यहाँ पे आपको ज्यादातर चीजें कहानी की तरह याद हो जाएंगी, ठीक है। आप अगर आप अच्छे से एक टाइम टेबल बना के चलते हो अपना, मैं कोशिश करूंगा कि एक टाइम टेबल की वीडियो भी लेके आऊंगा, ठीक है। अगर आप अच्छे से अपना एक टाइम टेबल मैनेज करके चलते हो तो आप अच्छे से टॉपर बन सकते हो class 12 के अंदर, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली। तो ये 3 से 4 बातें थी, ठीक है। क्योंकि अभी तक क्या था कि टर्म 1 और टर्म 2 वाला सिस्टम था जो 2021 वाला सेशन था उन बच्चों का। अब आपके में एनुअल एग्जाम है तो आपको भाई एक ही एग्जाम देना है, आपको वही 3 घंटे वाला एग्जाम है। अब वो आपका सैंपल पेपर आएगा जब हमें पता चलेगा कि पूरी वेटेज किस तरीके से है। सो ये सारी बातें आपसे करनी थी। अब बाकी आपको कमेंट में बताना है कि आप अभी कितना सीरियस हो, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स और हैं आपके पास, और इसके अलावा कि मतलब क्या आपको अलग-अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर भी वीडियो चाहिए स्ट्रेटजीज की, ये आप हमें बताएंगे कमेंट में, ठीक है। तो यही आज की इस वीडियो के अंदर आपको बात बतानी थी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि हमें पता चले कि 2022-23 session के कितने बच्चे अभी एक्टिव हैं हमारे पास, ठीक है। तो यही सब बातें आपको बतानी थी। और वेबसाइट मैंने आपको अभी बताया था कि वेबसाइट आपको कहाँ काम आएगी, ये हमारी वेबसाइट है W W W dot Eklavya study point dot com. यहाँ पे आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आप एक बार इसको विजिट करना वेबसाइट को। यहाँ पे अगर आप वीडियोस को देखते हुए नोट्स नहीं बना पाते तो वो सारे नोट्स हम वेबसाइट पे भी अपलोड करते हैं। सो प्लीज़ आप वेबसाइट को ज़रूर विजिट करते रहिए। सो यही था आज की इस वीडियो में जो मैंने आपको बताना था। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन को आप प्रेस कर देना ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।